हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल R D CLASSES में। आशा करता हूं कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे। और जैसा कि हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 12 रसायन विज्ञान का चैप्टर नंबर 2 विलयन। और इसके पहले वीडियो में मैंने आप लोगों को विलयन के बारे में बताया था कि विलयन क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं। तो यदि आपने ये पहला वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से जाकर के उसको देख सकते हैं। और आज हम लोग बात करने वाले हैं विलयन की सांद्रता के बारे में कि विलयन की सांद्रता जो है किसे कहते हैं। तो बच्चों, विलयन की सांद्रता क्या होती है? तो विलयन की सांद्रता का मतलब होता है कि विलयन के यूनिट आयतन में विलीन विलेय की मात्रा को विलयन की सांद्रता कहलाती है। ठीक है, यानी कि जो आपका विलयन है, विलयन की यूनिट मात्रा में, जैसे 1 किलोग्राम में या 1 लीटर में जितना भी विलेय घोला गया होता है उसी को हम लोग कहते हैं विलयन की सांद्रता। ठीक है, तो सांद्रता जो है किस तरह से निकाली जाती है इसको यहाँ पे देखेंगे हम लोग कि सांद्रता कैसे निकालते हैं। तो सांद्रता को व्यक्त करने की विधियां जो है दो विधियां हैं, यानी कि सांद्रता दो तरीके की होती है। एक हमारा होता है कि भौतिक यूनिटों में सांद्रता व्यक्त करने की विधियां, और दूसरा होता है रासायनिक यूनिटों में जो है सांद्रता। यानी कि सांद्रता दो तरीके से होता है कि एक भौतिक यूनिट से निकालते हैं और एक रासायनिक यूनिट की सांद्रता निकालते हैं। तो अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि भौतिक यूनिट की सांद्रता कौन कौन सी है। तो भौतिक यूनिट की सांद्रता ये हमारा है, सबसे पहला है विलयन की भार प्रतिशतता, जिसे हम लोग डब्ल्यू बटे डब्ल्यू से दिखाते हैं। विलयन की आयतन प्रतिशतता, जिसे हम लोग वी बटे वी से दिखाते हैं। विलयन की भार आयतन प्रतिशतता, जिसे हम लोग डब्ल्यू बटे वी से दिखाते हैं। और तीसरा, चौथा जो है हमारा पीपीएम में सांद्रता, यानी कि भौतिक यूनिटों में जो सांद्रता को व्यक्त करने की विधियां हैं वो चार हैं। ठीक है, विलयन की भार प्रतिशतता, विलयन की आयतन प्रतिशतता, विलयन की भार आयतन प्रतिशतता और पीपीएम में सांद्रता। फिर इसी तरह से हम लोग यदि बात करते हैं रासायनिक यूनिट की, तो रासायनिक यूनिट में व्यक्त करने की जो है कुल छह विधियां हैं। छह विधियों से हम लोग रासायनिक यूनिटों को जो है रासायनिक यूनिट में सांद्रता निकालते हैं। पहला जो है विलयन की ग्राम प्रति लीटर में सांद्रता, दूसरा हमारा है विलयन की नॉर्मलता, तीसरा है विलयन की मोलरता, चौथा है विलयन की मोललता, पांचवा है विलयन की नॉर्मलता और छठवां है विलयन का मोल प्रभाव। ये छह तरीके से जो है हम लोग यहाँ पर रासायनिक यूनिट में सांद्रता को व्यक्त करते हैं। अब यहाँ पे हम लोग बारी बारी से इन सबको निकालेंगे। तो सबसे पहला हम लोगों ने देखा है भौतिक यूनिट में कि भौतिक यूनिट में जब हम लोग सांद्रता को ज्ञात करते हैं या व्यक्त करते हैं तो वहां पे सबसे पहला हमारा है विलयन की भार प्रतिशतता। तो देखते हैं हम लोग विलयन की भार प्रतिशतता क्या होता है। तो विलयन की भार प्रतिशतता का मतलब होता है कि 100 ग्राम विलयन में उपस्थित विलेय के ग्रामों की संख्या को विलयन की भार प्रतिशतता कहलाती है। यानी कि 100 ग्राम विलयन में अगर 100 ग्राम विलयन है कोई, उसमें जितने भी विलेय के ग्राम उपस्थित होते हैं, ठीक है, विलेय के ग्रामों की संख्या जो होती है उसे हम लोग कहते हैं विलयन की भार प्रतिशतता, और इसे हम लोग डब्ल्यू बटे डब्ल्यू से भी दिखाते हैं। यानी कि यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे जो है हमारा विलयन का भी, भी भार लिया जाएगा और जो आपका विलेय घोला जा रहा है वो उसका भी भार लिया जाएगा, ठीक है। तो इसका फार्मूला होता है कि भार प्रतिशतता बराबर होता है विलेय का भार, ये हमारा ग्राम में होना चाहिए, और बटे विलयन का भार ये भी ग्राम में होना चाहिए, और फिर गुणे में होना चाहिए आपका 100, ठीक है। इस तरह से दूसरा जो है हमारा नंबर है वो है विलयन की जो है आयतन प्रतिशतता, ठीक है, विलयन की आयतन प्रतिशतता। तो विलयन की आयतन प्रतिशतता क्या होती है? तो 100 मिलीलीटर विलयन में उपस्थित विलेय के मिलीलीटरों की संख्या विलयन की आयतन प्रतिशतता कहलाती है। यानी कि यदि आपके पास 100 मिलीलीटर विलयन है, 100 मिलीलीटर विलयन है, उसमें विलेय के जितने भी मिलीलीटर उपस्थित होंगे उसे हम लोग बोलेंगे विलयन की आयतन प्रतिशतता, और इसे भी बटे भी से दिखाया जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो आपका विलयन होगा वो भी लिक्विड होगा एक तरह से, यानी कि वो जो होगा आपका लीटर में लिया, सॉरी मिलीलीटर में नापा जाएगा, और जो आपका विलेय है वो भी लिक्विड होगा और वो भी मिलीलीटर में ही नापा जाएगा। तो इसका फार्मूला होता है कि आयतन प्रतिशतता बराबर होता है विलेय का आयतन जो कि एमएल में होना चाहिए और बटे विलयन का आयतन ये भी एमएल में होना चाहिए, और फिर आपका गुणे में होना चाहिए 100, ठीक है। फिर इसी तरह से हम लोग देखते हैं, और फिर ये हमारा जो अगला है भौतिक सांद्रता में वो है आपका विलयन की भार आयतन प्रतिशतता, ठीक है, विलयन की जो है भार आयतन प्रतिशतता। तो विलयन की भार आयतन प्रतिशतता का मतलब होता है कि विलयन के 100 मिलीलीटर में उपस्थित विलेय के ग्रामों की संख्या विलयन की भार आयतन प्रतिशतता कहलाती है। इसे हम लोग V बटे डब्ल्यू से दिखाते हैं, इसे V बटे डब्ल्यू से दिखाया जाता है। यहाँ पे जो हमारा विलयन है वो आपका लिक्विड होना चाहिए, ठीक है, द्रव अवस्था में होना चाहिए, और जो विलेय है जो घोला जाएगा वो आपका ठोस अवस्था में होना चाहिए। तो इसीलिए यहाँ पे जो विलयन होता है उसको मिलीलीटर में मापा जाता है और जो विलेय है उसे हम लोग ग्राम में मापते हैं। तो भार आयतन प्रतिशतता बराबर होता है कि विलेय का भार जो कि ग्राम में होना चाहिए और बटे विलयन का आयतन जो एमएल में होना चाहिए और फिर गुणे में सो ये जो है इसका फार्मूला है। फिर इस तरह से हमारा लास्ट वाला है, ये है हमारा कि पीपीएम में सांद्रता, और इसे हम लोग पीपीएम का फुल फॉर्म होता है पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है। यानी यहाँ पे जो विलयन होता है बहुत अधिक मात्रा में जब होता है तो वहां पे, और जैसे विलायक की मात्रा अधिक होती है और जो विलेय है उसकी मात्रा जब बहुत कम होती है तो वहां पे पीपीएम में जो है सांद्रता ज्ञात की जाती है। तो यहाँ पे क्या होता है कि विलयन के एक मिलियन, एक मिलियन माने हो गया 10 लाख या 10 के घात 6 ग्राम, ठीक है, 10 लाख ग्राम या इसको कह सकते हैं 10 के घात 6 ग्राम में उपस्थित विलेय के ग्रामों की जो संख्या होती है उसकी पीपीएम में सांद्रता कहलाती है। यहाँ पे जो हमारा विलेय होगा वो बहुत कम मात्रा में घुला होता है, इसलिए बोला गया यहाँ पे देखिए 1 मिलियन यानी कि 10 लाख कह सकते हैं या 10 के घात 6 ग्राम में जो विलेय के ग्राम की संख्या उपस्थित होती है उसे हम लोग पीपीएम में सांद्रता कहते हैं। और पीपीएम में सांद्रता बराबर होता है विलेय का भार जो कि ग्राम में होना चाहिए और बटे विलयन का भार ये भी ग्राम में होना चाहिए और गुणे में लिखते हैं दस के घात छह। तो आशा करता हूं कि ये चीज आप लोगों को समझ में आई होगी और इसके आगे का जो रासायनिक यूनिटों की सांद्रता है वो आपको अगले वीडियो में बताया जाएगा। तो उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही में बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, जिससे हमारी जो नई वीडियो है वो आप तक आसानी से पहुंच सके। और।